बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्याम श्री Prannath जी, सखी जीवन हमारो ये। श्री महामति के साथ जी, भया चर्चा का बखत। अब तुम सुनियो चित्त दे, लाल आगे आए बैठे इन तखत। लाल आगे आए बैठे इन तखत। श्री महामति कहे साथ जी, ये बात बड़ी बुजरक। एक जरा मैं ना कह सकूं, लाल कया गजे माफक, लाल कया गजे माफक। अब कहो तीसरे पहर की।
सभी सुंदर साथ को मेरा प्रणाम। धाम धनी श्री राज जी श्री लालदास जी के धाम हृदय में विराजमान होकर ये बीतक का वर्णन करवा रहे हैं, जिसमें कल हमने पहला और दूसरे पहर की चर्चा सुनी। आज कौन सा पहर है? तीसरा, जिसमें धामधनी तीसरे पहर में सुंदर साथ कैसे श्री जी की सेवा करते हैं, इसका वर्णन करने जा रहे हैं।
बीतक जो सयेना,
बीतक जो सयन, ये बीतक किसकी है? कोई ऋषि मुनि, कोई देव देवता की बीतक नहीं है। बीतक जो सयन परम धाम की ब्रह्म आत्माएं कैसे परम धाम से ये माया का खेल देखने के लिए आई है और माया का खेल देखकर वापस कैसे परम धाम में जाएगी, ये सारी बातें इस बीतक में वर्णित है। और ये बीतक हमारी भूत, भविष्य और वर्तमान तीनों कालों की बातों को दर्शाती है और हमें राह दिखाती है कि कैसे हम सुंदर साथ के पद चिन्हों पर चल के अपना जीवन धन्य धन्य करें।
सो तुम सुनियो नीके कर,
सो तुम सुनियो निके कर, हे प्राणाधार सुंदर साथ जी, उसको आप निके कर यानी कि अच्छी तरह सुनिए, क्योंकि केवल सुनना पर्याप्त नहीं होता है। यदि जब तक वो ज्ञान हमारे आचरण में नहीं आता है तो हम कितना भी ज्ञान सुन ले, लेकिन उसको सुनने से कोई भी लाभ नहीं होता है। सुनियो निके कर, निके कर सुनना यानी कि उन ब्रह्म मुनियों के पद चिन्हों को जिन्होंने कैसे श्री जी पर समर्पित होकर अपने तन मन धन सब कुछ श्री जी पर निछावर कर दिया और कैसे अपने एक एक पल को श्री जी की सेवा में सार्थक किया, तो उन्होंने जो रहनी अपनाई, उन रहनी को सुनकर आप भी अपने जीवन में वो रहनी लाने का प्रयास करो।
दिल के रे कानन।
और हृदय के कानों से इसको श्रवण करना है।
जी जी सिर आगे धरे।
अब तीसरे पहर में जब श्री जी पलंग पर पोढ़ते हैं, यानी तीसरा पहर कब से कब तक होता है, जिसे सुबह छः बजे से नौ बजे तक पहला पहर होता है, नौ बजे से बारह बजे तक दूसरा पहर होता है और बारह से तीन बजे तक तीसरा पहर होता है, जिसमें श्री जी विश्राम करते हैं कुछ देर के लिए। उसमें भी जीजी बाई आकर श्री जी के आगे अपना सर करती है और कहती है कि हे रामधनी, आप सिर पर टपली मारो।
श्रीराज मारो टपले।
अपना सिर आगे करके कहती है धामधनी, इस पर टपली मारो आप।
पौड़न बखत पलंग पर।
जिस समय श्री जी पलंग पर पोढ़ते हैं,
इन समय आन पहुँचे।
इस समय जो सेवा करने वाले सुंदर साथ होते हैं वो श्री जी के सामने आकर उपस्थित हो जाते हैं
चंद्रावली रिझावत।
और सुंदर साथ वाणी गायन करने के लिए बारी बारी से सुंदर साथ वाणी गायन करते हैं और श्री जी लेटे लेटे वाणी सुनते हैं।
गाय के पंजाब के बचन।
चंद्रावली बाई जो जैसे चौदह बारियां होती है, जिसमें कोई शेख बदल की बारी है, यानी किसी में शेख बदल प्रमुख है, प्रमुख है तो कोई और बारी में कोई और सुंदर साथ प्रमुख है। इस तरह हर चौदह बारियों की सुंदर साथ प्रमुख अलग-अलग है। वो सब अपने अपने समय पर आकर वाणी का गायन करते हैं और चंद्रावली बाई उन सब बारी वाले सुंदर साथ में सुंदर साथ को गाने में सहयोग करती है
दर्द उपजावे दिल को।
और वाणी को गा करके सुंदर साथ के हृदय में दर्द उत्पन्न करती है। क्योंकि जब कोई भी वाणी गायन करेगा। जैसे एक तो अक्षरातीत के मुख से निकले हुए शब्द ये वाणी है, उस वाणी को भी जब प्रेम में डूबकर हृदय से जब गाया जाता है तो सुंदर साथ के हृदय में धामधनी के प्रति एक दर्द उत्पन्न होता है कि धामधनी हम कैसे आपके प्रति अपने आप को निछावर करें या कैसे आपके दीदार हम करें।
शाबाश कहिए तीन।
शाबाश कहिए तीन धामधनी चंद्रावली बाई की प्रशंसा भी करते हैं, क्योंकि सब सुंदर साथ तो अपनी अपनी बारी में गाते हैं, लेकिन चंद्रावली बाई सब सुंदर साथ को गाने में सहयोग करती है
बारी में गावत है।
और सब सुंदर साथ अपनी अपनी बारी से वाणी का गायन करते हैं।
चौदह आवत फिरती।
चौदह बारियां हैं जो बारी बारी से आकर वाणी का गायन करती हैं।
कलाम वहदानियत के।
कलाम वाहिदानियत के, ये वचन वाहिदत के हैं और ये वाणी अक्षरातीत के मुख से निकले हुए शब्द हैं, जिस वाणी का एक एक शब्द हमारी आत्मा को झकझोरता है कि ब्रह्मात्माओं तुम माया का खेल देखने के लिए आए हो, तुम माया में खेल करने के लिए नहीं आए हो। और हमें इंगित करता है कि ब्रह्मात्माओं अपनी आत्माओं को जागृत करो। और यही वाणी का एक एक शब्द हमारी आत्मा को झकझोरता है।
वही जो उतरी।
जो ये वाणी अक्षरातीत के द्वारा उतरी है।
और समय चितवन के।
और चित-, चितवन के समय में क्या होता है?
जब रहे दिन घड़ी चार।
जब शाम के साढ़े चार बजे का समय होता है। प्राणाधार सुंदर साथ जी, इससे पहले जैसे प्रसंग आता है कि कई सुंदर साथ आकर धामधनी से विनती करते हैं कि धामधनी अब तो अर्जी करते हैं, क्या करते हैं कि धामधनी अब तो हमको इस, हमने ये माया का खेल देखा है, दुख भी देखा है और इश्क भी देखा है, और आप कब हमें परमधाम लेकर चलोगे। इस प्रकार की भी अर्जी आकर सुंदर साथ करते हैं।
और संझा समय।
चितवनी के समय भी श्री जी सुंदर साथ कुछ वाणी गाते हैं और संध्या के समय में भी सुंदर साथ वाणी का गायन करते हैं।
मोमिन करे विचार।
शाम के समय धाम वतन चलने का मोमिन करे विचार। सब सुंदर साथ कैसे धामधनी हमें परम धाम वापस ले चलो, अब हमने इस संसार को देख लिया, अब यहाँ का दुख हमसे सहन नहीं हो पाता है। यही कहकर सुंदर साथ आकर श्री जी के चरणों में प्रार्थना करते हैं।
ए बारी बोले गावही।
और जो बारी वाले सुंदर साथ हैं वो अपने अपने समय पर आकर वाणी का गायन करते हैं, जिसको श्री जी पोड़े पोड़े सुनते हैं।
बारे।
और सुंदर साथ रात भर वाणी का गायन करते हैं। श्री जी सुनते सुनते कभी तो कहते हैं कि यहाँ आपने चूक क्यों कर दी। सुंदर साथ माफ़ी मांगते हैं कि धामधनी हमारे से चूक हो गई। और जब सुंदर साथ बड़े रात के अंतिम पहर तक वाणी का गायन करते हैं तो श्री जी प्रसन्न होकर हार भी उनके लिए भिजवाते हैं।
ये नित सुनत है।
श्री जी नित्य वाणी का श्रवण करते हैं
खास गिरो मोमीन।
और भी सुंदर साथ प्रतिदिन वाणी सुनते हैं
और आवत है बहुत।
और भी कई सुंदर साथ वाणी का गायन, वाणी सुनने के लिए आते हैं।
मणे फिरत दौ कान।
क्या कहते हैं? मड़े हो दो कान। सुनने के लिए तो बहुत लोग आते हैं, लेकिन सुनने वालों में कई लोग तो, कई लोगों को धामधनी की पहचान है और बाकी कई लोग केवल सुनते पर हैं, क्योंकि श्री जी के साथ पाँच हजार की जमात है, जिसमें पाँच सौ ब्रह्म सृष्टि है, पंद्रह सौ ईश्वरीय सृष्टि है और बाकी जीव सृष्टि है। और यहाँ पर सुनने के लिए सब लोग आते हैं, उनमें जीव सृष्टि भी आती है, लेकिन सुनती है, लेकिन उस पर चलने का प्रयास जीव सृष्टि नहीं करती। ईश्वरीय सृष्टि इस ज्ञान को सुनकर ईमान पर खड़ी हो जाती है और ब्रह्म सृष्टि इस वाणी को सुनकर उस पर चलने का प्रयास करती है और वो हमेशा यही सोचती है कि कहीं मेरे से चूक तो नहीं हो रही है। पल पल धामधनी को रिझाने का प्रयास ब्रह्मात्माएं ही करती है।
बिना अंकुरे क्या करे?
और जो जीव सृष्टि है जिनके अंदर अंकुर नहीं है, वो बिना अंकुर के क्या कर सकते हैं? क्योंकि श्री जी ने तो अपना ज्ञान लुटा दिया और पूरी दुनिया को अखंड करने के लिए ज्ञान आया है। आज सुंदर साथ भी जगह जगह वाणी का प्रचार करते हैं, सबको सुनाते हैं, लेकिन इस ज्ञान को ग्रहण कौन करेगा जिसके अंदर परम धाम का अंकुर होगा। अंकुर नहीं होने से हम कितना भी प्रयास करें लेकिन सफलता मिलने वाली नहीं है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं कि हम प्रयास करना छोड़ दें। हम, हमने एक वादा किया है कि धामधनी, क्या कहा था हमने कि मैं भूलूं तो तू मुझे जगा देना और तू भूले तो मैं तुझे जगाऊंगी। और धामधनी के इस ज्ञान को पूरे ब्रह्मांड में फैलाना है तो कोई जगे या न जगे, लेकिन हमें अपना कार्य करते जाना है।
पावे ना सुख सुभान।
जिसके अंदर अंकुर नहीं होता है वो इस अखंड आनंद को प्राप्त नहीं कर सकता है।
ताबे रहे शैतान के,
ताबे रहे शैतान के। शैतान कौन है? जिसको बुराई कहते हैं, जिसको हम दज्जाल कहते हैं। एक बात और कि दज्जाल किसको अपने अंदर, अपने वश में करता है? जैसे ईमान किनका कच्चा होता है, यानी जिनका ईमान कच्चा होता है उन्हीं को दज्जाल अपने वश में कर लेता है। जैसे तूफान आता है तो सबसे पहले वही पेड़ गिरते हैं जिनकी जड़ें कमज़ोर होती है। जिनकी जड़ें मजबूत होती है, चाहे कितना भी तूफान आए लेकिन वो पेड़ कभी गिरते नहीं है। तो यहाँ पर ताबे रहे शैतान के। कई लोग जो दज्जाल के अधीन होते हैं, जिनका ईमान कच्चा होता है, उनको दज्जाल अपने वश में कर लेता है
सो खींचे अपनी तरफ,
और उनको दज्जाल अपनी तरफ खींच लेता है। दज्जाल यानी कि बुराई, और ये बुराई सबके अंदर होती है। हमारे अंदर भी अच्छाई है और बुराई है, क्योंकि जब हम कोई कार्य करने जाते हैं तो एक विचार आता है कि ये कार्य अच्छा है, इस पे लग जाइए। लेकिन जो हमारे अंदर बुराई है उसकी भी एक आवाज़ आती है कि क्या ज़रूरत है करने की। तो ये दज्जाल यानी कि बुराई, जिनका ईमान कमज़ोर होता है, जिनको धाम धनी के ऊपर विश्वास नहीं होता है, उसको दज्जाल अपनी तरफ खींच लेता है, यानी कि वो बुराई की तरफ खींच जाता है।
दिखावे दुनिया को,
दुनिया को क्या दिखाते हैं?
तो पावे न हक हरफ।
ये दुनिया केवल, श्री जी ने कहा है पहले कि साधु कहे कही करामत ये दुनिया तीत राचे। संसार को क्या अच्छा लगता है? संसार का सुख और करामत। आज भी यदि कोई चमत्कार दिखाने वाले आ जाते हैं तो सारे लोग उनके पास चले जाते हैं और यही कहते हैं कि हमारे जीवन में क्या होने वाला है या क्या घटना घटित होने वाली है, ये सब लोग पूछते हैं और उनकी तरफ आकर्षित होते हैं जो केवल चमत्कार दिखाते हैं। लेकिन चमत्कार देखने से या दिखाने से कोई भी उस परम तत्व को नहीं पा सकता। वाणी कहती है, आगम भाको मन की परखो, सूझे चौदह भवन, मृतक को जीवित करो पर घर की न होवे गम। यदि हम हमारे पास इतना ज्ञान हो जाए, हम सारी भविष्य की बातें जान ले, सबके जीवन के बारे में बता दे कि आपके साथ क्या होने वाला है, चाहे कितना भी ऐसा ज्ञान हम हासिल कर लें, लेकिन हम कहाँ से आए हैं और इस शरीर को छोड़ने के बाद हमें जाना कहाँ है, इसके बारे में हमें पता नहीं चलेगा, क्योंकि ये रीति सिद्धियाँ केवल एक छलावा है, हमें एक छल के अंदर डुबो देती है। क्योंकि आज भी जो लोग स्वार्थी होते हैं, जिनको लोगों को ठगना होता है, वही इन रीति सिद्धियों के पीछे भागते हैं। लेकिन जिनको अपने जीव को भव सागर से पार करना होता है या जिनको ब्रह्म ज्ञान चाहिए, वो कभी भी इन रीति सिद्धियों के पीछे नहीं भागते हैं।
श्री महामती कहे साथ जी,
श्री महामती जी कहते कि हे सुंदर साथ जी,
सुनो जिकर सुभान,
सुभान उस, उस अक्षरातीत के जिक्र के बारे में आप सुनिए।
ये सिफत इमाम की,
और ये सिफत इमाम कौन? अक्षरातीत, अक्षरातीत और परम धाम के ब्रह्म आत्माओं की महिमा है।
लाल जिनको भई पहचान।
लाल दास जी कहते हैं इस महिमा के बारे में भी वही जान सकता है जिनको एक अक्षरातीत की पहचान हो गई हो।
चौथा प्रहर। अब कहो पहर चौथे की,
अब धामधनी चौथे पहर का वर्णन करवा रहे हैं। चौथा पहर कितने बजे से कितने बजे तक का है? पहला पहर छः से नौ का, दूसरा नौ से बारह का, तीसरा बारह से तीन का और चौथा तीन बजे से छः बजे तक का।
बीतक जो सयन,
और ये हम सब ब्रह्मात्माओं के बीतक है,
सो दिल के कानो सुनियो,
जिसको हृदय के कानों से श्रवण करना है।
करत हो रोशन।
धामधनी लालदास जी के तन में विराजमान होकर कह रहे हैं कि जो उन परम धाम की ब्रह्मात्माओं की जो बीतक है उनको आप, आपके सामने मैं प्रकाशित कर रहा हूँ।
इत एक पहर पिउ पौड़त,
श्री जी एक पल तक विश्राम करते हैं
आए सेवन को सब साथ,
और सारे सुंदर साथ सेवा करने के लिए श्री जी के सामने उपस्थित हो जाते हैं।
जल लोटा भर ल्याइया,
जल, जल का लोटा कौन भर के लाते हैं?
छबिलदास अपने हाथ,
छबीलदास जी जो जमुना बाई के बेटे हैं वो लोटे में जल भर कर लाकर श्री जी को देते हैं।
सेज पर से उठ के
श्री जी अब पलंग पर से उठते हैं।
कोई दिन घर जावे घनश्याम।
किसी किसी दिन श्री जी घनश्याम भाई के घर जाते हैं, क्योंकि कभी-कभी देह क्रिया के लिए घनश्याम भाई के घर जाते हैं श्री जी शाम के समय। सुंदर साथ तत्पर है। श्री जी भले पड़े हुए हैं, लेकिन सुंदर साथ सामने खड़े हैं कि धामधनी को हमारी कोई आवश्यकता तो नहीं है। जब घनश्याम भाई के घर जाते हैं तो कोई सुंदर साथ हाथ पकड़ के चलता है, कोई पावड़े बिछाता है, कोई कुछ करता है और कोई कुछ करता है। इस तरह सब सुंदर साथ श्री जी की सेवा में तत्पर होते हैं।
तहाँ पावड़े आगे बिछावत,
जब श्री जी जाते हैं तो पावड़े बिछाए जाते हैं।
ए लाल बाई का काम।
पावड़े बिछाने की सेवा कौन करती है? लाल बाई। जैसे लाल दास जी निन्यानवे जहाज के मालिक थे, लेकिन जब श्री जी के चरणों में आ गए, सब कुछ अपने आप को ख़त्म कर दिया, मिटा दिया अपने आप को, मिट्टी बना दिया और रात दिन श्री जी की सेवा में तत्पर है। उनकी बेटी श्याम बाई, दामाद राम राय, ये भी श्री जी की सेवा में लगे हुए हैं और लाल बाई भी श्री जी की सेवा में लगी हुई है। जब श्री जी जाते हैं तो पावड़े बिछाने की सेवा लाल बाई करती है।
लटके मटके चलते।
सुंदर साथ जी, लटके मटके चलना, ऐसा नहीं श्री जी कोई कमर लटका मटका करके चलते हैं। लटके मटके चलने का तात्पर्य है कि श्री जी अपनी प्रेम भरी मस्ती की चाल, मस्ती में चलते हैं, क्योंकि एक बालक जब चलता है तो और तरह से चलता है। जैसे कोई नव विवाहित दुल्हन होती है तो उसकी चाल में एक लज्जा छिपी होती है, और जैसे कोई वृद्ध चलता है तो उसकी चाल और प्रकार की होती है। लेकिन यहाँ जब श्री जी चलते हैं तो श्री जी अपनी प्रेम भरी मस्ती में डूबकर चलते हैं।
आए बैठे गादिए,
और जब गादी पर आकर श्री जी विराजमान होते हैं,
ए सेवा बिहारी दास की।
गादी बिछाने की सेवा कौन करते हैं? बिहारी दास करते हैं।
बिछाई है भर के,
बिछाई है भर के, हृदय में बहुत प्रेम भरकर गादी बिछाते हैं बिहारी दास।
चरण पखालने को छबिलदास।
धामधनी के चरणों को धोने के लिए बिहारी दा-, बिहारी दास जी क्या करते हैं?
ल्यावत सुंदर जल।
छबील दास जी जल लेकर आते हैं। सुंदर साथ जी जल सुंदर नहीं होता है, लेकिन सुंदर साथ के हृदय में एक भाव है कि सेवा हम किसकी कर रहे हैं? अक्षरातीत की सेवा कर रहे हैं। और इसी भावना को दर्शाने के लिए कहा, क्या कहा गया? लावत सुंदर जल, यानी जल लेकर के आते हैं।
मुकुंद दास खास पखालत,
और कभी-कभी चरणों को पखालने की सेवा मुकुंद दास जी भी करते हैं।
ए सेवत दिल निर्मल।
और मुकुंद दास जी निर्मल हृदय से सेवा अहंकार के लिए नहीं की जाती है।
सेवा अक्षरातीत को रिझाने के लिए की जाती है और सेवा में यह भी नहीं दर्शाना होता है कि मेरे जैसे सेवा करने वाला कोई नहीं है। सुंदर साथ किस भाव से करते हैं? निर्मल हृदय से। और जब जिसको सेवा मिलती है, हृदय उसका प्रफुल्लित हो जाता है कि मुझे धामधनी की सेवा मिली है और मुझे इस सेवा को बहुत प्रेम भाव से करना है।
काशी हाथ पकड़त।
काशी भाई जब श्री जी आकर पलंग पर बैठते हैं तो काशी भाई श्री जी का हाथ पकड़ के श्री जी को बैठाते हैं।
बैठत कुर्सी बखत।
हाँ, जब श्री जी कुर्सी पर भी बैठते हैं तभी भी श्री जी को हाथ पकड़ के बैठाया जाता है।
ओ
श्री जी बैठने में असमर्थ नहीं है, लेकिन सुंदर साथ के हृदय में ये भाव भरा पड़ा है, इसलिए सुंदर साथ चाहते हैं कि हम धामधनी को कैसे रिझाएं और कैसे धामधनी की सेवा करें।
ओका कलंगी हाजिर करे।
ओका भाई कलंगी लेकर आते हैं।
जब बैठे श्री राज तखत।
जब श्री जी तखत पर विराजमान होते हैं तब ओंका भाई कलंगी लेकर के आते हैं।
सेवा लिखन हार की।
सेवा लिखनहार की, जो वाणी लिखने की सेवा है, क्योंकि जब श्री जी चर्चा करते हैं तो सब सुंदर साथ सामने उपस्थित होते हैं और सुंदर साथ को जो भी बातें उचित लगती है सुंदर साथ उसको कागज में लिख लेते हैं।
स्याही देत बनाए।
कई सुंदर साथ की सेवा स्याही बना करके देने की है। कई सुंदर साथ जो लिखते हैं तो जब कई सुंदर साथ स्याही लेकर खड़े होते हैं कि सु-, कोई सुंदर साथ की स्याही कम न हो जाए।
कूजा भर के पुकारही।
कुंजा भर के पुकार ही, कुंजा कहते हैं डिब्बे को, एक डिब्बे में स्याही भर के खड़े होते हैं और सुंदर साथ को आवाज़ लगाते हैं कि सुंदर साथ जी किसी को स्याही की आवश्यकता तो नहीं है।
कोई लेवे जो दिल चाह।
और जिस सुंदर साथ को स्याही की आवश्यकता होती है वो सुंदर साथ स्याही ले लेते हैं।
श्री महामती कहे मोमिनो।
अब श्री महामती जी कहती है कि हे सुंदर साथ जी,
ये चौथे पहर की बीरत।
ये चौथे पहर की बीतक है।
अब कहूँ पहर पांचवा।
अब पांचवें पहर का वर्णन करने जा रहे हैं। पांचवा पहर कितने बजे से कितने बजे तक का है?
छः से नौ बजे तक का। अब इस पांचवें पहर में कैसे कैसे सेवा होती है, कैसे आरती होती है, ये मैं ये धामधनी आगे वर्णन करवाने जा रहे हैं।
सुनियो तन मन हित।
तन मन और हित से इसका आप श्रवण करना।
अब कहूँ पहर पाँचमा।
अब मैं पांचवें पहर का वर्णन करने जा रही हूँ।
आया जब बखत।
जब पांचवें पहर का समय होता है तो क्या होता है?
हुआ समय बैठन का।
श्री जी तखत पर विराजमान होते हैं।
ऊपर इन तखत।
तखत के ऊपर जब श्री जी बैठते हैं,
दीपक सेवा में खड़ी।
दीपक बाई सेवा में तत्पर होती है।
मानक करमेती।
दीपक बाई के साथ मानक बाई और करमेती बाई भी खड़ी होती हैं सेवा में।
श्री राज को रिझावत।
सब सुंदर साथ राज्य को रिझाते हैं।
सब विध सुख देती।
हर सुंदर साथ सोच, सोचता है कि कैसे अक्षरातीत को हम रिझाएं, कैसे धामधनी को हम सुख पहुंचाएं।
सुखपाल में बैठ के
सुखपाल में बैठकर कौन आता है?
श्री बाई जी आवत।
श्री बायजू राज जी आती है।
आरो अरज अरोगन की
श्री जी को कुछ जलपान लेने के लिए बायजूराज अरज करती हैं।
मीठी बातें करत।
धामधनी भी जब कुछ जलपान लेते हैं तो सुंदर साथ को मीठे वचनों से प्रबोधित करते हैं और उनको मीठी मीठी बातें सुनाते हैं।
श्री महाराजा बाई जी श्री महाराजा बाई जी
और महाराजा छत्रसाल जी और बायजूराज जी
बैठत अरगाउने थाल।
जब श्री जी आरोग रहे होते हैं तो छत्रसाल जी और बायजूराज जी पास में श्री जी के बैठते हैं
हाथ पखालत प्रेम सो।
और बहुत प्रेम से श्री जी के हाथों को धोया जाता है
मानक सेवा करे खुशाल।
और हाथ धुलाने की सेवा मानिक बाई करती है।
आरोगत इत हेत सो।
श्री जी भी बहुत प्रेम से आरोगते हैं, क्योंकि कई लोग जैसे कई लोग खाते हैं, भोजन करते हैं तो बहुत जल्दी जल्दी करते हैं, लेकिन भोजन को कभी भी जल्दी नहीं करना चाहिए। जितना हो सके शांत मन से और धीरे धीरे खाना चाहिए। श्री जी जब भोजन आरोगते हैं तो प्रेम में डूबकर बहुत भाव से धीरे धीरे करके भोजन आरोगते हैं।
बातें करे बनाए।
हाँ, जब जलपान कर रहे होते हैं श्री जी तो बीच बीच में बातें भी करते हैं।
श्री धाम धनी गाय रिजावही।
और जो सुंदर साथ गाने वाले होते हैं वो गा करके धामधनी को रिझाते हैं।
कवल देत हैं ताए।
जो सुंदर साथ गाने वाले होते हैं उनको श्री जी बीच में प्रसाद भी देते हैं।
बीड़ी बालत श्री बाई जी।
बैजूराज बीड़ी, बीड़ी क्या होती है? पान होता है, पान के अंदर कत्था लगाया जाता है, उसमें लौंग इलायची आदि डालकर पान की बीड़ी बनाई जाती है।
महाराजा अपनी।
महाराजा जी अपने हाथों से बीड़ी बनाते हैं
देश पारी मानक छबीला।
और छबीलदास जी सुपारी भी देते हैं।
और सेवत महारानी।
महारानी जी भी ये सेवा करती हैं।
महाराजा कलंगी बनावत।
महाराजा छत्रसाल जी अपने हाथों से कलंगी बनाते हैं,
अपनी हाथों कर।
अपने हाथों से कलंगी बनाकर लाते हैं
बांधत लटकनी छब की।
और अपने हाथों से पाक के ऊपर कलंगी पहनाई जाती है।
हाथों हाथ धरे सिर पर।
हाथों हाथ धरे सिर पर सुंदर साथ अपने हाथों से ये सेवा करते हैं। सुंदर साथ जी, महाराजा छत्रसाल जी हो, लाल दास जी हो या कोई भी ब्रह्ममुनि हो, ये जिसे महाराजा छत्रसाल जी का हम वर्णन सुनते हैं तो हर समय महाराजा छत्रसाल जी श्री जी की सेवा में तत्पर होते हैं, क्योंकि राजा है फिर भी जहाँ समय मिला नहीं श्री जी के पास, और छोटी से छोटी सेवा करने के लिए तत्पर है महाराजा छत्रसाल जी, क्योंकि छत्रसाल जी ने अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया, इसलिए तो राज्य ने उनको जागने का कार्य उनके सौंपा था। हुक्म हाथ छत्रसाल को दियो सो अपनो राज, अक्षरातीत ने उनको हुक्म की की शक्ति दे दी थी और उन छत्रसाल जी ने भी उस अक्षरातीत की पूर्ण पहचान करके अपने आप को मिटाया। क्या कहा था? पहले दाता हम भय जो गुरु को दिनों शीस, पीछे दाता Satguru भय सब कुछ कियो बख्शीश। और साकुंडल शोभा भई छत्रसाल छत्ता हुआ छिपे सब सुल्तान। अक्षरातीत के चरणों में जब कोई अपने आप को मिटा देता है तो अक्षरातीत उसको ये शोभा भी देते हैं। जैसे एक बीज होता है, बीज जब तक मिटता नहीं है तब तक उसका नया पौधा तैयार नहीं होता है, लेकिन बीज जब मिट जाता है तब वो नए पौधे के रूप में परिवर्तित हो जाता है। और जब, जब तक बीज, बीज बना रहेगा तब तक दूसरा पौधा तैयार नहीं होगा। इसी तरह जिन परमात्माओं ने अपना सब कुछ अक्षरातीत के चरणों में न्यौछावर कर दिया है, उनको धामधनी ने शोभा भी उतनी बड़ी दी है। छत्रसाल जी ने अपने आप को मिटाया तो धामधनी ने उनको कितनी बड़ी शोभा दी, उनको अमीरुल मोमिन की शोभा मिलती है। और ये सर्वस्व न्यौछावर करने के कारण ही मिलती है। और छत्रसाल जी हर सेवा में भी तत्पर होते हैं।
कहाँ कहो इन समय की,
मैं इस समय का क्या बयान करूं,
जहाँ राज विराजे तखत।
जहाँ पर अक्षरातीत धामधनी स्वयं तखत पर विराजमान होते हैं।
आई जी मोर छल करत हैं,
आई जी जो बैजूराज की माता जी है वो मोरछल करती हैं।
सो कहियो न जाए बखत।
मैं इस समय का क्या वर्णन करूं।
महाराजा मोर छल लिए,
कभी-कभी महाराजा छत्रसाल जी भी मोरछल करते हैं।
दो बाजू चंवर ढुराए।
मोरछल मोर के पंखों से बना होता है और चंवर एक चंवरी गाय होती है जिसके बालों से चंवर बनाया जाता है। तो यहाँ पर सुंदर साथ कभी-कभी मोरछल भी करते हैं और चंवर भी डुलाते हैं।
शेख बदल लाल खान,
शेख बदल भाई और लाल खान सुंदर साथ ये भी ये मोरछल डुलाने की सेवा करते हैं।
हाथ फेरत चमर बनाए।
और इन सुंदर साथ ने अपने हाथों से चंवर को तैयार किया था।
कब हो पीठ पीछे होए के,
कभी धामधनी के पीछे होकर,
लाल केशव करे अरज।
धामधनी के पीछे होकर लाल दाजी और केशव भाई अर्जी करते हैं।
कुरान हदीसा वास्ते,
हदीसें और कुरान लाल दाजी और केशव भाई पढ़ते हैं।
रहे पढ़ने की गरज।
लाल दाजी और केथ-, केशव दाजी पढ़ते हैं और श्री जी उसका अर्थ करके सब सुंदर साथ को समझाते हैं।
ए बस्तर सब साथ को,
एक बस्तर सब साथ को धामधनी चर्चा के समय में युगल स्वरूप के श्रृंगार का वर्णन करते हैं कि कैसे राज्य ने सिंदूरिया रंग की पाग धारण किए हुए हैं, सफ़ेद रंग का जामा है, केसरिया रंग की जार है, कमर में नीलो ने पीलो बीच के रंग को पटका है। ये वस्त्रों के श्रृंगार का वर्णन करते हैं, आभूषणों के भी श्रृंगार का वर्णन करते हैं, श्यामा जी के भी श्रृंगार का वर्णन करते हैं श्री जी कि कैसे श्यामा जी ने सिंदूरिया रंग की साड़ी धारण की हुई है, श्याम रंग का ब्लाउज धारण किया हुआ है और हरे रंग का चरणिया धारण किया हुआ है। और ये वस्त्र और आभूषणों के श्रृंगार का वर्णन करके श्री जी दोनों समय सुंदर साथ को सुनाते हैं।
कहते बखत दोए,
सुबह और शाम दोनों समय कहते हैं।
एक प्रात और संझा समय,
सुबह के समय श्रृंगार का वर्णन करते हैं और शाम के समय भी श्रृंगार का वर्णन करते हैं।
सात सुनत है सोए।
इस श्रृंगार के वर्णन को सुंदर साथ बहुत प्रेम भाव से सुनते हैं। सुंदर साथ जी, गुण अवगुण सबके अंदर होते हैं और स्वाभाविक है, जब हम ये माया का खेल देखने के लिए आए हैं तो हमारे अंदर विकार का होना स्वाभाविक है। लेकिन धामधनी क्यों बार बार सुंदर साथ के चित्त को उस युगल स्वरूप में लगाना चाहते हैं? धामधनी का एक ही उद्देश्य है कि जैसे हमारे अंदर काम है, क्रोध है, मद, लोभ, अहंकार, ये सारे विकार हैं, इनको हम चाहें कि हम निकाल दें तो हमारे बस का नहीं है। लेकिन ये विकार कैसे दूर होंगे? क्या कहा? ए सुख जब अंग में आवी तब छूट जाए विकार। कि जैसे जब बच्चे को किसी चीज़, बच्चे से कोई चीज़ लेनी होती है तो उसको कोई बड़ी चीज़ देंगे तो छोटी चीज़ छोड़ देगा। जैसे कोई नया खिलौना दे देंगे तो पुराना खिलौना छोड़ देगा। उसी तरह जब हम, हमारा चित्त इन विकारों में लगा हुआ है, जब इसको अखंड का रस मिलने लग जाएगा तो ये इन विकारों से मुक्त हो जाएगा। और यदि हम चाहें कि इस विकार को हम बाहर निकाल दें तो ये संभव नहीं है, क्योंकि जैसे एक कमरे में अंधेरा होता है तो कोई चाहे अंधेरे को पकड़ के बाहर निकाल दे तो ऐसा कभी भी संभव नहीं होता है। लेकिन जब उस कमरे में हम एक दीपक जला देंगे तो अंधेरा अपने आप वहाँ से निकल जाएगा। उसी तरह जब हम युगल स्वरूप की शोभा को अपने दिल में बसाएंगे, युगल स्वरूप का जब ध्यान करेंगे तो हम चाहे कितने भी बुरे हों, हमारे अंदर कितने भी विकार हो, एक एक करके सारे विकार हमारे से दूर हो जाएंगे।
ये तो बात अंकुर की।
अब धामधनी युगल स्वरूप की शोभा श्रृंगार का वर्णन करते हैं। उनमें कई सुंदर साथ चित्त देकर सुनते हैं और कई सुंदर साथ ध्यान देकर नहीं सुन पाते हैं, क्योंकि इसमें तीन हजार जीव सृष्टि भी है।
तब होए न बिना संबंध।
और इस अखंड सुख को जिसके अंदर परमधाम की ब्रह्म आत्मा होगी वही इस अखंड सुख को ले पाएगा, अन्यथा दूसरा कोई इस सुख को नहीं ले सकता है।
जो दुनिया को देखही,
जो दुनिया को देखे, जिसके अंदर संसार के सुखों की चाहना है, क्योंकि आगे पहले हमने सुना बीतक में कि जब कांजी भाई नलवा लेकर जाते हैं तो आकिल खान नलवा लेने से भी मना कर देते हैं और क्या कहते हैं कि अभी तो हमारे अंदर संसार के सुखों की इच्छाएं बाकी है और आप अभी ये क़यामत का संदेश लेकर आ गए हो। धामधनी कह रहे हैं कि जिनके अंदर संसार के सुखों की चाहना है, जिनको संसार के सुख ही सब कुछ लगते हैं, और सुख भी कैसे जिससे आज तक कभी कोई तृप्त नहीं हुआ, क्योंकि ये मन कभी इस, इन चीज़ों से भरने वाला नहीं है। हम कितना भी प्रयास कर लें, हम चाहें कि धन से भर लें या प्रतिष्ठा से भर लें या और कोई चीज़ से अपने मन को भर लें, लेकिन ये मन कभी भी इन चीज़ों से भरने वाला नहीं है। एक दृष्टांत मैं देना चाहूँगा कि एक, एक व्यक्ति एक सूफी फ़कीर के पास जाता है दीक्षा लेने के लिए। वो सूफी फ़कीर कहता है कि आप दीक्षा लेने आए हो, लेकिन मेरी एक शर्त है कि मैं जो कहूँगा वैसे आपको करना, यानी मैं जो भी करूँ आपको बोलना नहीं है। अब उस व्यक्ति को लेकर वो सूफी फ़कीर कुएं पर जाता है। कुएं पर जाकर पानी खींचता है कुएं से, और जिस बर्तन में डालते हैं पानी उसके नीचे तला नहीं होता है, यानी जैसे पेंदी होती है ना वो नहीं होता है। जैसे पानी कुएं से निकाल कर उसमें डालते हैं, पानी नीचे गिर जाता है। जब ये बात वो शिष्य देखता है तो कहता है कि कैसे पागल व्यक्ति के पास में आ गया। फिर भी वो वही का वही कर रहा होता है, तो वो बीच में बोल पड़ता है कि जब इसमें नीचे तला पेंदी नहीं है तो इसमें पानी कैसे रुक सकता है। तो वो सूफी कहता है कि मैंने तुझे मना किया था कि बीच में बोलना नहीं है, मैं तुझे दीक्षा नहीं दूंगा। वो व्यक्ति अपने घर लौट जाता है, लेकिन वो विचार करता है कि जो बात मुझे दिख रही थी ये बात उस फ़कीर को भी तो दिख रही होगी, फिर भी वो ऐसा क्यों कर रहा था।
तो वो सुबह दोबारा उसके पास जाता है और माफ़ी मांगता है और कहता है कि मुझे ये बात समझाइए, आप ऐसा क्यों कर रहे थे? तब वो समझाता है कि सब लोग यही कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? अपने मन को भरने का प्रयास कर रहे हैं। कोई धन से मन को भरना चाहता है, कोई प्रतिष्ठा से, या कोई किससे, कोई किससे अपने मन को भरना चाहते हैं, लेकिन ये मन कभी भी भरने वाला नहीं है। तो जिसके अंदर संसार की चीज़ों के प्रति चाहना है, वो धाम धनी के सुखों को कैसे ग्रहण कर सकता है?
ताए कैया बड़ा अंध।
और अंधा वही है जिसको केवल संसार ही दिखता है, क्योंकि संसार वाले जो आध्यात्मिक राह पर चलते हैं उनको कहते हैं कि इनके पास बुद्धि नहीं है। ये लोग दिन रात केवल बस भक्ति में लगे रहते हैं और जो परमात्मा को मानते हैं उनकी नज़रों में जो संसार के पीछे भागते हैं वो अंधे हैं।
आया समय आरती का,
अब आरती का समय आता है,
साथ आवत चारों तरफ।
संध्या आरती का समय होता है, तो सारे सुंदर साथ सब तरफ से आकर इकट्ठे हो जाते हैं बंगला जी में।
इन समय शोभा की
और इस समय की शोभा का मैं क्या वर्णन करूं,
कयो न जाए हरफ।
एक शब्द भी मैं इसके बारे में नहीं कह सकता।
दो बाजू चंवर ढोरत,
श्री जी के दोनों तरफ चंवर ढुलाया जाता है।
लालबाई पहिले
लाल बाई पहले चंवर ढुलाती है
गोविंद दास करता था।
और पहले गोविंद दास जी भी ये सेवा करते थे।
कोई दिन शिवराम के
कोई दिन शिवराम भाई भी आकर के ये सेवा करते हैं
कब हो उत्तम दास आवही,
और कभी-कभी उत्तम दास भी ये सेवा करते हैं।
बजावत है मृदंग।
उत्तम दास क्या करते हैं? मृदंग बजाने की सेवा करते हैं।
झांझ ताल बजावत
झांझ और ताल बजाई जाती है
केतिक सैया इन संग।
और उन सुंदर साथ के साथ कई सुंदर साथ बजाने में शामिल होते हैं। एक बात सुंदर साथ जी, जो हमारी सेवा पूजा है, जिसमें जो सुबह की सेवा है वो परम धाम का भाव लेकर सेवा की जाती है, और जो संध्या आती है, सारी संध्या आरती श्री जी के अंदर अक्षरातीत विराजमान है, इसी भाव को लेकर यहाँ पर यह आरती की जाती है और सब सुंदर साथ इस सेवा में शामिल होते हैं।
सुन धुन इन समय की
सुन धुन इन समय की, इस समय जो आरती होती है, कोई ताल बजा रहा है, कोई झांझ बजा रहा है, कोई मृदंग बजा रहा है और कई सुंदर साथ जयकारा लगा रहे हैं, तो इस समय की धुन को सुनकर एक अलग ही आनंद मिलता है।
कांपत कुली दज्जाल,
दज्जाल कांपता है।
ये नेचे मोको मारेगा,
दज्जाल सोचता है कि अब तो मेरा कुछ भी चलने वाला नहीं है। दज्जाल यानी कि बुराई। जब बीतक में पहले चौपाई आती है, सज्जू के बीच भूत इनो बीच रहे विस्तार, होवे सब में जाहिर अखंड ए संसार। कि जो सतयुग वाली स्थिति है वो किन के द्वारा आएगी? Satguru धनी श्री देवचंद्र जी और मेहराज ठाकुर के द्वारा। अब यहाँ पर हर सुंदर साथ दिन रात सेवा में है, जिनको माया के सुखों से कोई भी मतलब नहीं है। सतयुग से भी कई गुना पवित्र स्थिति यहाँ पर बन गई है। हर सुंदर साथ रात दिन चर्चा, सेवा और चितवनी। अब दज्जाल सोचता है कि मेरा कुछ भी चलने वाला नहीं है,
यही मेरा है काल।
क्योंकि आकोट में हमने सुना था जिसमें दज्जाल ने अपनी चार फौज छोड़ी थी। क्या कहा था? एक पढ़ने वाले इलम के, दूजे जादूगर होशियार, दूजे बाजे बजावन हार, तीसरे पढ़ने वाले इलम के, चौथे जादूगर होशियार। चार चीजें थी। एक जैसे क्लब में जो नाच आदि होता है, ये भी माया का स्वरूप है, क्योंकि यदि कोई भक्ति में डूबकर परमात्मा के लिए नाचता है तब तो बात ठीक है, नहीं तो यदि कोई ऐसे नाचेगा तो स्वाभाविक, स्वाभाविक रूप से वो नाच विकार उत्पन्न करेगा। बाजे बजावन हार यानी जो संगीत जैसे परमात्मा की भक्ति को छोड़कर अ-, दूसरी तरह से जो संगीत का प्रयोग किया जाता है वो भी दज्जाल का ही हथियार है। और जो रिद्धि सिद्धि तीसरे पढ़ने वाले इलम की जो अधिक पढ़ लिख लेते हैं वो भी परमात्मा को नहीं मानते हैं, क्योंकि जब हृदय में तर्क, तर्क आ जाता है तो परमात्मा को सो दूर हो जाते हैं। तर्क वाला व्यक्ति पहले सोचेगा कि मैं ये करूँ तो इससे क्या लाभ होगा, ऐसा करने से ऐसा क्या होगा, ये ऐसा है तो ऐसा क्यों नहीं। वो हमेशा अपनी तार्किक बुद्धि में ही खोया रहेगा और जब तर्क में डूबा रहेगा तो कभी भी हृदय में प्रेम नहीं आ सकता, और जब प्रेम नहीं आ सकता है तो वो व्यक्ति परमात्मा से दूर हो जाता है। और चौथे जादूगर होशियार जो केवल करामत दिखाकर लोगों को ठगते हैं, ये सारे दज्जाल के हथियार हैं। क्योंकि और इन दज्जाल के वश में वही आएगा जिनका ईमान कच्चा है, जिसके हृदय में धाम धनी के प्रति अटल श्रद्धा, अटल विश्वास है, वो चाहे शरीर भी क्यों न छूट जाए, लेकिन वो अपने विश्वास से कभी नहीं डगमगाएंगे। तो यहाँ दज्जाल कांपता है कि अब मेरा कुछ भी चलने वाला नहीं है।
आरती करे आनंद सो।
आरती का ये आनंद।
श्री बाई जी इत आई।
बैजूराज जी यहाँ आकर क्या करते हैं?
ये सेवा की जोगबाई।
सेवा की जो जोगवाई यानी जो सारी सामग्री होती है वो बैजूराज जी लाती हैं।
साज रुक्मणी ल्याई। साज
साज रुक्मणी ले आई, रुक्मणी बाई भी कभी-कभी सामग्री लेकर के आती है।
कंचन थाल चौमुख दिवाला।
अब ये संध्या आरती शुरू होती है। कंचन थाल चहुमुख दिव, चहुमुख दिवला, कंचन यानी सोने की थाली है जिसके चारों तरफ दिए जल रहे हैं
दीपक ज्योत प्रकाशी।
और उस दीपक की ज्योत प्रकाशित हो रही है।
करत आरती जियावर रानी।
करत आरती जियावर रानी, बैजूराज पहले श्री जी की आरती उतारती है
आनंद अंग उलासी।
और अपने हृदय में प्रेम भाव लेकर प्रसन्न होकर बैजूराज श्री जी की आरती करती है।
जुगल स्वरूप सुंदर सुखदाई। जुगल स्वरूप सुंदर सुखदायक।
जुगल स्वरूप सुंदर सुखदाई, पहले बैजूराज श्री जी की आरती करती है, फिर बैजूराज भी श्री जी के साथ जाकर विराजमान होते हैं और सुंदर साथ जुगल स्वरूप की आरती उतारते हैं।
श्याम धाम धनी सोहे।
श्यामा जी भी साथ में होती है।
मंगल रसिक बदन की शोभा।
उस मंगलकारी और धामधनी के बदन की शोभा का मैं क्या वर्णन करूं,
निरखंता मन मोहे।
जिसको देखकर नेत्र वहीं पर रुक जाते हैं।
सखिया नृत करे और गावे।
कई सुंदर साथ प्रेम में डूबकर नृत्य भी करने लगते हैं।
आनंद अखंड अपार।
और इस समय का जो आनंद है अखंड आनंद को प्रदान करता है, यानी अखंड सुख मिलता है सब सुंदर साथ को।
ताल मृदंग झांझ यंत्र बाजे।
ताल, मृदंग, झांझ इत्यादि वाद्य यंत्र बजाए बजाए जाते हैं।
सखियाँ बोले जय जयकार।
कई सुंदर साथ जय जयकार करते हैं।
बधावे मुक्ता फल सखिया।
और सुंदर साथ जब आरती हो रही होती है तो उसमें मोती और मुक्ताफल यानी श्रीफल आदि को बधाते हैं।
श्री जियावर श्याम सुहागी।
श्यामा जी मुक्ताफल बधाती है।
तन मन जीव निछावर किन्हो।
तन, मन और जीव यहाँ पर श्री इंद्रावती कहती है कि सुंदर साथ जी, उस समय सुंदर साथ ने अक्षरातीत की पहचान करके अपना तन, मन और जीव सब श्री जी पर मिटा दिया। लेकिन आज बारी हमारी है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हमारे ऊपर थोड़ा सा भी कष्ट आता है तो हमारा विश्वास डग जा, डगमगा जाता है कि ये क्या, और तन के अवगुण हमारे सामने होते हैं। लेकिन उस समय सुंदर साथ ने मिटाया अपने आप को, जैसे मैंने पहले भी बताया कि जब बीज मिटता है तभी दूसरा पौधा उससे तैयार होता है। ऐसे अब ये समय हमारा है और हम कितने अक्षरातीत पर फिदा होते हैं। जब संसार वालों को हम देखते हैं तो संसार के लोग कैसी कैसी कुर्बानी करते हैं। आपने पन्ना धाय के बारे में सुना होगा। पन्ना धाय जब राजकुमार होते हैं, उनको बचाने के लिए जब वो राजा आता है उसको मारने के लिए, तो उस राजकुमार की जगह पर अपने बेटे को सुला देती है। क्यों? कि राजकुमार है, आगे जाकर जनता की सेवा करेगा। ये सोचकर वो पन्ना धाई अपने बेटे को उस जगह पर सुला देती है और वो राजा उस पन्ना धाई के बेटे को मारकर चला जाता है और वो पन्ना धाई उस राजकुमार को बचाती है। कितना बड़ा त्याग है। क्या कोई आज की कोई माँ ऐसा कर सकती है जो पन्ना धाई ने करके दिखाया? और भी जैसे स्वामी जी भी कई बार दृष्टांत देते हैं कि एक सुवंश राय होते हैं सेनापति, वो जब राजा घायल होता है तो उसकी तरफ जो जंगली जानवर खाने के लिए भागते हैं तो वो सेनापति अपना मांस काट काट कर उन जानवर की तरफ फेंकता है और ये सोचता है कि जब तक मैं जीवित रहूँ राजा को शायद होश आए और राजा यहाँ से भाग जाए। एक सेनापति अपना मांस काट कर उन जानवरों को डाल रहा है, कितनी बड़ी कुर्बानी है। लेकिन हम सुंदर साथ ब्रह्म ज्ञान को ग्रहण करके भी जितना कुर्बान हमें होना चाहिए था उतना हम नहीं हो पाते हैं। यहाँ पर सुंदर साथ अपना तन मन और जीव श्री जी पर न्यौछावर कर देते हैं।
श्री इंद्रावती चरणों लागी।
तन मन जीव न्यौछावर कीन्हो श्री इंद्रावती चरणों लागी। धामधनी के चरणों में इंद्रावती प्रणाम करती है और अपना सब कुछ न्यौछावर कर देती है, क्योंकि सब सुंदर साथ महामती जी को धाम का धनी मान रहे हैं, लेकिन महामती जी अंदर बैठे हुए अक्षरातीत को अपना प्रियतम मान रही है। सुंदर साथ तो उस तन को अक्षरातीत मान रहा है, लेकिन महामती जी उस हृदय में विराजमान युगल स्वरूप को अपना धाम धनी मानकर उन पर तन मन जीव निछावर करती है।
इन भांत नीत आनंद
इस प्रकार प्रतिदिन जब आरती होती है तो सब सुंदर साथ बहुत प्रेम भाव में डूब जाते हैं और रोज आरती का आनंद लेते हैं।
होत है बंगले में।
बंगला जी दरबार में ये सारी लीला होती है
कई खलक आवे दीदार को,
और कई खलक, क्योंकि कई लोग तो श्री जी को केवल एक ज्ञानी या महापुरुष के रूप में देख रहे हैं, तो कई लोग केवल श्री जी के दर्शन करने के लिए आते हैं,
सुन कायमी पावे इनसे।
पर जब सुनते हैं तो ये ज्ञान सुनने से उनको भी अखंड मुक्ति मिल जाती है। क्योंकि सनंद ग्रंथ में कहा गया है, बांग आवाज कानों सुने ताई कुफर होवे क्यों कर। हमारी वाणी या संध्या आरती मंगल आरती जो भी कोई भी जीव सुनेगा उस वो जीव भी मुक्ति का अधिकारी होगा।
इत धुन सूरज मन
इत धुन सूरजमन, ये जो आरती की धुन है उसमें सूरजमल भी
करे आरती बोध।
आरती को गाते हैं और इस धुन में शामिल होते हैं।
श्री धाम धनी जियावर के
और धामधनी और बैजूराज जी के
नाम लेत भागे विरोध।
धामधनी का नाम लेने से भी हमारा हृदय पवित्र हो जाता है और हमारे हृदय में जो बुराई है वो दूर हो जाती है।
यही अक्षरातीत है,
अब सुंदर साथ ने क्या पहचाना है? यही अक्षरातीत है कि ये जो तन हमारे सामने विद्यमान है, इस तन में ही धामधनी अक्षरातीत विराजमान है।
यही है धनी धाम,
यही हमारे धाम के धनी है
यही मोहम्मद मेदी ईसा,
और यही मोहम्मद मेहंदी और ईसा है
पूरे यही पूरे मनोरथ काम।
और यही धामधनी हमारी इच्छा को पूरी करने वाले हैं। कौन सी इच्छा? परम धाम ले चलने वाली इच्छा। क्योंकि सुंदर साथ जो परम धाम की ब्रह्म आत्मा है, यदि उनके अंदर माया की चाहनाएं होती तो घर बार छोड़कर वो नहीं आते, लेकिन उनको एक ही लगन है कि संसार में अब तक हमने कितना जीवन बिताया, क्योंकि अनुभव बहुत कुछ सिखा देता है। उन सुंदर साथ ने देखा कि जिन संसार के लिए हम, हमने अपना इतने, इतना समय बिताया, लेकिन परिणाम में हमें क्या मिला। परिवार ऐसा जरूरी नहीं कि सब स्वार्थी होते हैं, कई लोग परिवार में सच्चे हृदय से संबंधों को निभाते हैं, लेकिन केवल ऐसा करने से भी क्या लाभ। और उन सुंदर साथ ने ये जाना कि ये एक कर्मों का बंधन है जिसके कारण यहाँ पर कोई पिता बना है, कोई पुत्र बना है, कोई माँ है, कोई भाई है, कोई कुछ है, ये सारे रिश्ते नाते हैं और एक न एक दिन छोड़कर हमें जाना पड़ेगा। और जिस दिन शरीर छूटेगा इनमें से कोई भी हमारे साथ आने वाला नहीं है। धन को भी सुंदर साथ ने बहुत गहराई से अनुभव किया कि धन से भी कुछ भी हाथ आने वाला नहीं है। जिस धन के पीछे सारा संसार आज भागता है, उस धन को सुंदर साथ छोड़कर आ गए थे श्री जी के चरणों में, क्योंकि धन से हम चीज़ों को तो खरीद सकते हैं, जैसे धन से हम भोजन खरीद सकते हैं लेकिन भूख नहीं खरीद सक-, सकते हैं। इस तरह धन से भी, धन को भी यदि सही कार्य में नहीं लगाया गया तो धन चाहे कितना भी हो, इससे कोई भी लाभ नहीं है। और सुंदर साथ ने इन सारे संसार के सुखों को देखा था, सुंदर साथ को अनुभव है जिन सुखों को सुंदर साथ लात मारकर आए हैं और यहाँ आकर अपना पल पल श्री जी की सेवा में लगाकर पल पल अपना जीवन सार्थक कर रहे हैं।
इन भात आरती समय
और इस तरह से आरती के समय में
विद होत ककोल।
विद होत कलोल, अनेक प्रकार की ध्वनि सुनाई पड़ती है जिसको सुनकर सुंदर साथ आनंदित होते हैं।
हैं गए बंगले ना सुनात।
हे गए बंगले न सुना, और कई सुंदर साथ इसको सुनते हैं और कई सुंदर साथ जैसे सेवा में कोई शामिल कहीं लगे होते हैं तो इसको नहीं सुन पाते हैं।
कोई सुख नहीं इन तोल।
और जो ये धुन होती है आरती की, इसके समान दूसरा और कोई सुख नहीं है, क्योंकि सुंदर साथ अक्षरातीत की आरती कर रहा है, कोई तन की नहीं। भले सामने पांच तत्व का शरीर है, लेकिन सुंदर साथ उस तन में क्या देख रहे हैं? अक्षरातीत। इसलिए तो सुंदर साथ कह रहे हैं कि यही हमारे धाम के धनी है और यही अक्षरातीत है। और इसी भाव को लेकर सुंदर साथ जी आरती करते हैं तो उनको अखंड आनंद मिलता है।
एक पहर रात लो
अब एक पहर रात्रि तक,
होता है ये मनुहार।
एक पहर रात्रि तक ये आरती की जो धुन होती है जिसमें सब सुंदर साथ मनोहार यानी आनंद लेते हैं।
कोई आवत कोई जात है,
कई सुंदर साथ आते हैं और कई सुंदर साथ जैसे कोई कार्य है तो उसके लिए जाते भी हैं।
कहा लो कहूँ प्रकार।
धामधनी कह रहे हैं कि हे सुंदर साथ जी, लालदास जी के अंदर बैठकर धामधनी कहलवा रहे हैं कि मैं इसका कहाँ तक वर्णन करूं।
सिंहासन बाईजी
अब श्री बाईजीराज क्या करती हैं,
जुगल स्वरूप शोभाए।
सिंहासन के ऊपर श्री जी और श्री बाईजीराज विराजमान होते हैं।
आनंद स्वरूप सुतेज को
इस आनंदमय स्वरूप की शोभा का मैं क्या वर्णन करूं,
कहा लो कहूँ बनाए।
मेरे पास कोई शब्द नहीं है इस शोभा का वर्णन करने के लिए।
श्री महामती कहे ये साथ जी,
अब श्री महामती जी कहती है कि हे सुंदर साथ जी,
भैया चर्चा का बखत।
अब चर्चा का समय होता है, क्योंकि पन्ना जी की दिनचर्या जिसे मैंने पहले भी बताया है, सुबह से शाम तो क्या पूरी रात बस चर्चा, चितवन और सेवा। और कई सुंदर साथ कोई वाणी गाता है तो कई सुंदर साथ रात रात भर वाणी का श्रवण करते हैं। कई सुंदर साथ जो श्री जी की चर्चा सुनते हैं उस चर्चा की अर्चा करते हैं कि आज धाम धनी ने चर्चा में क्या बताया है और इसका अर्थ क्या है। इस तरह से हर सुंदर साथ रात दिन इस चर्चा में मस्त रहते हैं।
अब तुम सुनियो चित दे।
हे सुंदर साथ जी, इसको आप चित्त देकर सुनिएगा, क्योंकि चर्चा करने वाले धामधनी है, सुनने वाले सुंदर साथ है। और यहाँ लाल दास जी कहते हैं कि सुंदर साथ जी आप भी इसको चित्त देकर सुनना, अपने हृदय में एक भाव लेकर सुनना कि चर्चा किसकी है, धाम के धनी की है।
लाल आगे आए बैठे न तखत।
लाल दास जी तखत के ऊपर आकर विराजमान हो जाते हैं, क्योंकि जब चर्चा का समय होता है तो एक तरफ लालदास जी विराजमान होते हैं, दूसरी तरफ केशव भाई विराजमान होते हैं, जो दोनों एक Veda पक्ष के ग्रंथों को पढ़ते हैं, दूसरे कतेब पक्ष के ग्रंथों को पढ़ते हैं। और श्री जी दोनों की चर्चा करते हैं कि Veda में कहाँ क्या कहा हुआ है, कतेब ग्रंथ हैं उनमें कहाँ पर कौन सा वर्णन है, ये सारे भेद खोलकर श्री जी सुंदर साथ को समझाते हैं।
अब कहो पहर छठे की,
अब धामधनी छठे पहर का वर्णन कर रहे हैं। छठा पहर कितने बजे से कितने बजे तक का होता है? नौ बजे से बारह बजे तक का। सुबह छः बजे से नौ बजे तक पहला पहर, नौ बजे से बारह बजे तक दूसरा पहर, बारह से तीन बजे तक तीसरा पहर, तीन बजे से छः बजे तक चौथा पहर, छः बजे से नौ बजे तक पांचवा और नौ बजे से बारह बजे तक छठा पहर। अब छठे पहर में सुंदर साथ जी कैसे श्री जी की सेवा करते हैं और कैसे कैसे श्री जी चर्चा करके सुंदर साथ को सुनाते हैं, ये वर्णन हम आगे सुन रहे हैं।
जित चर्चा होत है हक,
जहाँ चर्चा किसकी होती है? हक की। हक कौन? धामधनी श्री राज जी। किसी देवी देवता की चर्चा नहीं होती है या कोई संसारिक सुखों के लिए कोई बात नहीं कही जाती है। यहाँ पर हक की एक परमात्मा की चर्चा होती है और उसको सुंदर साथ उसको पाने के लिए कैसे कौन सी राह अपनाए, कैसे चितवन की राह पर सुंदर साथ चले, ये सारी चर्चा श्री जी सुनाते हैं।
बैठे सुनत जमात,
सारे सुंदर साथ श्री जी के सामने बैठकर चर्चा सुनते हैं।
जो खास गिरोह बुजुर्ग,
उसमें भी खास गिरोह जो परमधाम की ब्रह्म आत्मा है वो विशेष रूप से सुनती है, क्योंकि उन्होंने पहचाना है अक्षरातीत को, तो उनको ये पता है कि धामधनी के मुख से निकला हुआ एक एक शब्द हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है।
कुरान हदीसा बाँचने,
अब कुरान और हदीसों को कौन पढ़ता है?
बैठत है दास लाल, गोकुल दास पढ़त है,
लाल दास जी, गोकुल दास जी भी कभी-कभी धर्मग्रंथ पढ़ने की सेवा करते हैं।
करने राज खुशाल।
राज्य को रिझाने के लिए ही सारे सुंदर साथ, कोई पढ़ने की सेवा कर रहा है, कोई कोई सेवा कर रहा है, और सब सुंदर साथ के दिल में एक ही भाव है कि कैसे हम धामधनी को रिझाएं।
मुरलीधर सन्मुख बैठत,
मुरलीधर श्री जी के सामने अपना आसन जमाते हैं और श्री जी के नेत्रों से नेत्र मिलाकर चर्चा सुनते हैं। न तो अपने आसन को डगाते हैं, न तो अपनी नज़र कहीं इधर उधर जाने देते हैं,
पलक न मारत नैन,
पलक भी नहीं झपकते हैं।
मुख सो मुख सन्मुख,
श्री जी के नज़रों से नज़र मिलाकर सुनते हैं।
श्रवण सुने मुख बेन।
श्री जी के वचनों को हृदय में भाव लेकर मुरलीदास जी सुनते हैं।
एक बाजू श्री महाराजा
श्री जी के दूसरे तरफ महाराजा छत्रसाल जी विराजमान होते हैं।
और देवकरण जी साथ
देवकर्ण भाई भी छत्रसाल जी के साथ होते हैं
और दुर्ग भान पिछल
और दुर्गभान जो सुंदर साथ थे वो भी श्री जी के एक तरफ विराजमान बैठे होते हैं।
जाके धनिए पकड़े हाथ।
और यहाँ सुनने के लिए कौन आते हैं? जाके धनिए पकड़े हाथ। अक्षरातीत ने जिसको चुन लिया है वही सुंदर साथ, जैसे बीतक के अंतिम में चौपाई आती है कि यहाँ ते ही खड़े रहे जाके धनिए पकड़े हाथ। क्योंकि सेवा करना कौन चाहता है? कोई भी नहीं चाहता है। सबको शरीर के सुख, संसार के सुख प्यारे होते हैं, लेकिन जो अक्षरातीत की पहचान कर लेगा, जो अपने आप को मिटा लेगा, वही तो सेवा करता है। और धामधनी भी उनके हाथ पकड़ लेते हैं, क्योंकि एक बार जो धामधनी के चरणों में आ गया वो कैसे भी करके धामधनी उसको अपने चरणों से कभी जुदा नहीं करते हैं।
और साथी केतिक
और भी कई सुंदर साथ
आवे निष्ठा बंध।
इसमें भी जैसे कई सुंदर साथ निष्ठाबंध होकर के आते हैं,
कोई आवे मर्जाद में,
कोई कोई मर्यादा में आते हैं। यहाँ पर भी कैसे क्या होता है, कई लोग जब चर्चा होती है तो मर्यादा में आते हैं कि भाई हम नहीं जाएंगे तो लोग हमें क्या कहेंगे, और इस मर्यादा को का पालन करने के लिए आते हैं। और कई लोग निष्ठाबंध होकर कि चाहे कुछ भी हो जाए हमें चर्चा सुनने जाना है, ऐसे लोग बहुत कम होते हैं।
कोई परवाह की सनंद,
कोई प्रवाह में आते हैं कि भाई दूसरे लोग जा रहे हैं तो हम भी उनके साथ चल देते हैं।
कोई सुनत है पुष्ट में,
अब आने वाले भी तीन तरह से आते हैं और सुनने वाले भी तीन तरह से सुनते हैं। कोई कोई पुष्टि से सुनते हैं,
कोई सुने मर्जाद,
कोई मर्यादा के वश होकर सुनते हैं
कोई परवाह में कान दे।
और कोई प्रवाह में सुनते हैं।
ये सुनने की बुनियाद।
सुनने वालों की यही वास्तविकता है।
श्री राज और श्याम जी
श्री राज जी और श्यामा जी
ये दोनों युगल किशोर
दोनों क्या है? युगल स्वरूप है।
रूहे रहे दरगाह में।
और परम धाम की ब्रह्म आत्मा कहाँ रहती है? उस परम धाम में।
ये तीनों एक स्वरूप न और।
और ब्रह्म आत्माएं राज्य से अलग नहीं है।
जिन ब्रह्म आत्माओं की महिमा राज्य स्वयं अपने मुख से बयान करते हैं कि लाडलियाँ लाहौत की जाकी असल चौथे आसमान, बड़ी बड़ाई इनकी जाकी सिफत करे सुभान। और भी कहा है कि निर्णय करना अर्ज का तिनमें भी हक जात, नूर अकल इत क्या करे जित लद्दूनी गोते घात। राज्य कहते हैं कि इन ब्रह्म आत्माओं की शोभा का मैं क्या वर्णन करूं। सारा संसार अक्षरातीत को पाना चाहता है, अक्षरातीत को खोजता है और अक्षरातीत अपनी ब्रह्म आत्माओं को खोज रहे हैं। उनको खोजने के लिए तो जगह-जगह जाते हैं और कितने कष्टों को सहन करते हैं, जैसे भिक्षा मांगना और भी कई प्रकार के कष्ट सहन करते हैं। आज पन्ना पहुँचे हैं तो उस स्वरूप की पहचान की है सुंदर साथ ने, और अब सुंदर साथ नहीं चाहते हैं कि कोई कष्ट श्री जी को हो, लेकिन पन्ना पहुंचने से पहले तो उस तन ने भी कितने कष्टों को सहन किया। कभी जब राजा भाव सिंह का देहांत हो जाता है तो औरंगाबाद से भागना पड़ता है रातों रात। जब दिल्ली में जाते हैं तो कोई कहता है कि ये Hindu है, ये माला पहनते हैं, धोती पहनते हैं। कोई कहता है कि ये मुसलमान है, ये कुरान पढ़ते हैं। इस तरह अक्षरातीत पर भी लोग आरोप लगाते हैं। अब धामधनी हम ब्रह्म आत्माओं को जगाने के लिए इन सारे कष्टों को सहन करते हैं। पांच बार पियो हम वास्ते मोह जल में डालिया आप, लेकिन हमारी आंखें क्यों नहीं खुलती है कि धामधनी जब आप हमारे लिए इतना कुछ कर सकते हैं तो क्या हमारा कर्तव्य नहीं बनता है? लेकिन सुंदर साथ हम ऐसा नहीं सोचते, क्योंकि हम सोचते हैं कि स्थिति तो स्थिति है, हम क्या कर सकते हैं। लेकिन कुर्बानी की समर्पण होने का अब हमारा समय है, और जब अक्षरातीत हमारे लिए इतना कुछ कर सकते हैं तो हम सुंदर साथ को भी कुछ न कुछ तो अवश्य ही करना होगा। और धामधनी उन ब्रह्म आत्माओं की महिमा गाते हैं, और युगल स्वरूप और ब्रह्म आत्माएं कोई अलग नहीं है। उन उस अक्षरातीत के ही तो अंग हम आत्माएं हैं। और धामधनी भी हमें यहाँ यही बताने आए हैं कि रूहो, तुम अपने आप को अलग समझते हो, लेकिन तुम मेरे से अलग नहीं हो। तुम तो तुम रूहें मेरे तन हो, तुम सो इश्क जो मेरे दिल। लेकिन इस बात की पहचान हमें यहाँ पर करनी होगी।
लक्ष्मी जी और भगवान जी
राज जी, श्यामा जी, लक्ष्मी जी, महालक्ष्मी जी और अक्षर ब्रह्म,
ये तीन, ये दोनों एक ही अंग।
और ये भी कोई अलग नहीं है, क्योंकि राज जी ने वाणी में कह दिया स्वरूप एक है, लीला दोय। अक्षर ब्रह्म भी राज्य से अलग नहीं है, उन्हीं का ही सतंग है और महालक्ष्मी भी कोई अलग नहीं है।
ये है अंग श्री राज के।
ये सब एक ही राज्य के अंग है।
ये पांचों अद्वैत एक संग।
राज्य, श्यामा जी, सखियाँ, अक्षर ब्रह्म और महालक्ष्मी, ये सब एक ही है, अलग-अलग नहीं है।
ये लीला केती कहो,
धामधनी लालदा जी के अंदर विराजमान होकर कह रहे हैं कि सुंदर साथ जी, इस लीला का मैं कितना वर्णन करूं।
रात होत पहर दोए।
अब रात्रि का दूसरा पहर हो जाता है,
कोई समय तीन जात है,
कोई कोई समय जाता है
चर्चा कही समझावे सोहे।
और किस किस समय चर्चा करके श्री जी समझाते हैं।
श्री राज पौड़े पलंग पर,
अब श्री जी पलंग के ऊपर पोड़ते हैं।
गादी तकिए उठावे ये।
गादी तक तकिए उठाने की सेवा कौन करते हैं?
बिहारी दास संगनाथ रहे,
अब गा-, गादी तकिया उठाने की सेवा बिहारी दास करते हैं और उनके साथ नाथा भाई भी साथ में होते हैं
और साथी शामिल कोई।
और भी कई सुंदर साथ इस सेवा में शामिल होते हैं। अब छठे पहर में श्री जी आगे कैसे परमधाम का वर्णन करके सुंदर साथ को समझाते हैं और कैसे सुंदर साथ प्रेम में मग्न होकर उस परमधाम के 25 पक्षों का वर्णन सुनते हैं, ये चर्चा हम कल सुनेंगे। अब यहाँ पर चौपाई दोहराएंगे।
बोले Shri-Prannath प्यारे की। श्री राज पौड़े पलंग पर,
श्री राज पोड़े पलंग पर,
गादी तकिए उठावे ये।
गादी तकिए उठावे।
बिहारी दास संगनाथ रहे,
बिहारी दास संग नाथा रहे
और साथी शामिल सेवा के, और साथी शामिल सेवा।
और साथी शामिल सेवा के।
बोले श्री Prannath प्यारे की, श्री Satguru महाराज की।
Prannath प्यारे की जय।